नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका अमारे नई वीडियो में इसके पिछले वीडियो मेंने आपको बताये था रजास्व परिशत को कम्प्लीट करने के बाद आप हम बढ़ रहे हैं चकबंदी विभाग की ओर तो चकबंदी विभाग अखिरकार होता क्या है और इसका कार है क्या क्या होता है इसे आज हम समझेंगे और जानेंगे लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि आज के इस वीडियो का सबसे ज्यादा important topic रहेगा कि चकबंदी जो विभाग है उसके अंतरगत जो भी heads है चकबंदी लेक पाल से लेकर जिरासन चालक चकबंदी और चकबंदी आयुक तक हम समझेंगे और जानेंगे कि इसके कितने stages है इसके बारे में आज हम इस वीडियो में discussion करने वाले हैं और आगे चलके मैं आपको चकबंदी होती क्या है इसके बारे में एक अलक से वीडियो बना कि आपको समझाऊँगा जिसमें मैं पताऊँगा कि चकशबंदी कितने प्रकार की होती है और किस-किस तरीके से वो की जाती है तो आज का एक वीडियो सिम्पल सा है कि चकशबंदी वीभाग के अंतर का ताकित कारे कि अरे कितने लोग काम करते हैं और इसका नीचे से लेकर उपर तक कितने तरीके के पद है तो सबसे पहले समझते हैं कि चकबंदी विभाग ये आ गया हमारा तो आप मैंने आपको बताया था कि रेवेन्यू कॉंसिल, राजस परिशद, भूमी अधिपती विभाग, राजस वागदा प्रबंदर विभाग, चकबंदी विभाग और जिला गजिडियोस विभाग को बताया था कि ये पांच विभाग राजस सचीव साका के अंतरगत आते हैं पांच विभाग से इसके पिछली वीडियो मैंने आपको राजस परिशद, यानि जो पहला विभाग था, रेवेन्यू कॉंसिल का उससे मैंने आपको बता दिया था, अब बताने जा रहा हूं चकबंदी विभाग, लेकिन ये डीप नॉलेज नहीं रहेगी, ये सिंपल सा कॉंसेप्ट है कि आप ये पढ़ लेके, एक क्रिस्प पढ़ के चले जाएंगे, तो आपको एकजाम में काफी ज़्यादा हिल्प मिलेगी, देखिए चकबंदी विभाग कर जो प्रमुक होता है, उसे हम लोग कहते हैं चकबंदी आयुक्त, जो की दो भागों में उसके नीचे हमारा आता है चकबंदी आयुक्त के नीचे जिला संचालक चकबंदी यानि कि ये डियम जिस्टिक मजिस्टेर के रैंक का ऑफिसर रहता है, जिसों करते हैं जिला संचालक चकबंदी, उसके बाद आता है हमारा उप संचालक चकबंदी जो की हमारा एडियम ल के लेवल का होता है उसके बाद आता है हमारा सहायक चकबंदी अधिकारी जो कि हमारा तहसिदाल के लेवल का होता है उसके बाद आता है चकबंदी करता जो कि हमारा कानून को जिसकों लोग कहते हैं उसके लेवल का होता है और अंत में आता है चकबंदी लेक पाल तो नीचे उतार चड़ाओ इसके अंतरगत देखे जाते हैं तो ये थे हमारा छोटा सा कॉंसेट इसे आप समझ ले और ये समझने के पीछे कालन ये है कि आगे आपको चकबंदी समझ में है क्योंकि जब मैं चकबंदी बढ़ाओंगा तो उसमें ये सब लेवल की आफिसर को का काम उसके अंदर यूस किया जाएगा कि जीला संचालक कौन है बंदोबस कौन है संचालक चकबंदी अधिकारी कौन है और चकबंदी करता कौन है चकबंदी लेकपाल क्या होता है तो आपको ये आपको ये पता रहेगा कि इसके अंदर का काम कितने लोग करते हैं और इसका rank किया है offices के level का तो इसके according आप चकबंदी को असानी से समझ सकते हैं तो एक बार पढ़ने इसे मैं फिससे बता दे रहा हूँ कि चकबंदी विभा के अंतरगर जिला संचालक चकबंदी पहले तो होता है हमारा एडिशनल डिस्टिक मेजिस्टेट के लेवल का होता है एडियम के लेवल का फिर रहता है बंदोबस अधिकारी चकबंदी जो कि एडियम के लेवल का होता है सेक्टर डिस्टिक मेजिस्टेट उसके अद रहता है साहायक चकबंदी अधिकारी जो कि हमारा तैसिदार के लेवल का होता है और अंत में आता है चकबंदी करता जो कि हमारा कानून गो के लेवल का होता है और एकदम अंत में आता है चकबंदी लेकपाल जो चकबंदी लेकपाल तो खेर आप समझी गए होगी तो लेकपाल दो तरीके के होता है एक रrageट पाल एक चखडवंढ़ी, लेकपाल, तो चखडवंढ़ी, लेकपाल हमारा यहां पे आ गया, किस वीभाग में, चखबवंधी, वीभाग में आ गया, चखडवंढ़ी का अर्थ, मैं आपको बता देता हूं, कि चको को बाधना इसका अर्थ होता है वो मैं आगे आपको बताऊंगा कि exact meaning इसका क्या है फिलाल के रूप में आप इसे समझ ले कि चकबंदी विभाग के अंतरगत कितने तरीकितने level के officers काम करते हैं तो ये वीडियो हमारा इतना ही बड़ा था और वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट करना ना भूले अपने सारे डाउट्स को क्योंकि मैं हर डाउट को तुरंत उसका अंसर आपको समक्ष पेश करूँगा तब तक के लिए धन्यवाद